Hello everyone, आज हम Delhi Rent Control Act का जो केस डिस्कस करने वाले हैं उसका नाम है V. Dhanpal Chettiar, जो कि अपीलेंट हैं, वर्सेस Yesodai Ammal. इस केस में जो रिस्पोंडेंट होते हैं एक एप्लीकेशन फाइल करते हैं एविक्शन की अपीलेंट के अगेंस्ट, यानी कि Dhanpal Chettiar के अगेंस्ट। और उनका ये जो इनकी एप्लीकेशन होती है इसका बेसिस ये होता है कि ये पर्सनल नेसेसिटी के ग्राउंड पे ये क्या करवाना चाहते हैं, एविक्शन करवाना चाहते हैं। और ये कौन से सेक्शन के थ्रू करवाना चाहते हैं, Tamil Nadu building lease and control act 1960 section 10 clause 3 clause A का पार्ट 3। तो यहाँ पे जो उनका ग्राउंड होता है एविक्शन का, जिसके थ्रू वो एविक्शन करवाना चाहते हैं, वो होता है पर्सनल नेसेसिटी। तो इस केस में क्या होता है, रेंट जो कंट्रोलर होते हैं वो ये कहते हैं कि ये जेन्युइन रीज़न नहीं है और उनके पिटिशन को डिसमिस कर देते हैं। उसके बाद जब मैटर अपीलेट कोर्ट में जाता है तो अपीलेट कोर्ट कहता है कि ये जो पर्सनल नेसेसिटी का रीज़न है ये बिल्कुल बोनाफाइड है और ठीक है, बट जिस तरह से ये एप्लीकेशन यहाँ पे आई है आ, यहाँ पे वो सही नहीं है, क्योंकि नोटिस टू क्विट, क्विट कराने का आपको नोटिस देना यहाँ पे नेसेसरी है। ये डिसीजन होता है यहाँ पे अपीलेट कोर्ट का। उसके बाद हाई कोर्ट यहाँ पे एक केस रेफर करता है और उस केस की जजमेंट को भी यहाँ पे रेफर करता है। उस केस का नाम है सुकुमारन नायर एक्सेट्रा वर्सेस नीलकांतन। तो इस केस में क्या होता है कि notice to quit as per section 106 of transfer of property act, transfer of property act के सेक्शन 106 में जो है नेसेसरी नहीं है कि आप टेनेंट को आ, जो है क्या देना हो, आपको एविक्शन का नोटिस देना हो as per Tamil Nadu rent control act. तो यहाँ पर ये जो अपील है ये फिर सुप्रीम कोर्ट में जाती है, क्योंकि डिसीजन यहाँ डिसीजन सेटिस्फाई नहीं होती एग्रीव पार्टी। फिर उसके बाद यहाँ पे लीगल क्वेश्चन यही राइज होता है कि क्या 106 जो Transfer of Property Act का सेक्शन है उसमें नोटिस देना एविक्शन का कंपलसरी है, डिक्री या कोई भी ऑर्डर एविक्शन का टेनेंट के अगेंस्ट देना ज़रूरी है, और वो टेनेंट किसके अगेंस्ट है, कौन से एक्ट में कवर हो रहा है, वो किसी भी स्टेट के Rent Control Act में कवर हो रहा है। यहाँ पे उसके बाद जो है आ, कोर्ट यहाँ पे एक केस को और रेफर करती है, उस केस का नाम है Rawal and company versus K G Ramachandran. तो यहाँ पे जो है इस केस में क्या होता है कि कोर्ट ये कहता है कि अगर आपकी Lease जो है, अगर आपकी Lease रजिस्टर्ड है तो रजिस्टर्ड Lease में आप उसको अपना जो पोजीशन है वो बिना आ, उसको टर्मिनेट किए या बिना उसको ख़त्म किए उसको रिकवर नहीं कर सकते। लेकिन अगर आप किसी भी स्टेट के जो रेंट कंट्रोल के अंडर में कोई टेनेंट है तो वो टेनेंट से आप जो है वो उसको उसका जो डेटर वो जो उसकी टेन टेनेंसी है उसको आप टर्मिनेट कर सकते हो या इजीली अपना जो है वो उसको एविक्ट करा सकते हो और अपना जो पोजीशन वो वापस ले सकते हो।
तो यहाँ पे फाइनली जो है वो कोर्ट ये कंक्लूजन देता है, कोर्ट ये डिसाइड करता है कि जो Lease का डिटर्मिनेशन है अगर वो Transfer of Property Act के थ्रू है तो यहाँ पे इजीली उसको जो है लैंडलॉर्ड एविक्ट नहीं करवा सकता और वो तभी एविक्ट हो सकता है जब वो डिटर्मिनेशन कंप्लीट हो जाए, यानी कि जब वो Lease का जो पीरियड है वो ख़त्म हो जाए। लेकिन अगर वहीं पर जो अगर हम स्टेट रेंट कंट्रोल एक्ट की बात करते हैं तो यहाँ पे जो है इशू सॉरी यहाँ पे नोटिस देना जो है वो मैंडेटरी नहीं है, यहाँ पे एविक्ट ऐसे ही कराया जा सकता है। तो इस केस का फाइनल डिसीजन यही होता है कि ऐसे कोई भी ऑब्लिगेशन नहीं है पार्टी पे कि वो एज पर सेक्शन 106 और क्या करे, Transfer of Property Act के 106 के थ्रू यहाँ पे नोटिस दे। इसके साथ यहाँ पे एक चीज़ और है कि अगर जो टेनेंट है वो अंडर सेक्शन 116 इसके थ्रू में यहाँ पे टीपीए में उसने कुछ होल्ड की हुई है प्रॉपर्टी या उसके थ्रू टेनेंट है, तो ऐसे केसेस में नोटिस देना जो है वो रिक्वायर होता है। और इसके साथ ही यहाँ पे अगर किसी स्टेट रेंट कंट्रोल के अंडर में है तो नोटिस देना रिक्वायर नहीं है। Thank you.